JAI HIND हमारे सभी व्यूअर्स को। तो जो आज का वीडियो होने वाला है वो होने वाला है Agniveer form fill up के ऊपर। जी हाँ, वो चीज़ जो सबसे पहले एक अग्निवीर करता है अपनी ट्रेनिंग, अपनी प्रैक्टिस, सब चीज़ शुरू करने से पहले, वो है फॉर्म फिलअप। तो वो फॉर्म कैसे फिलअप करना है वो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, स्टार्टिंग से लेके एंड तक, आपका रजिस्ट्रेशन से लेके लास्ट में पे कैसे करना है वहाँ तक हम आपको पूरा बताएंगे ए टू जेड। और एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, जो फर्स्ट टाइम अग्निवीर की भर्ती हुई थी उसमें कोई पैसा नहीं था, उसमें आप डायरेक्ट फॉर्म भर सकते थे, बट अब जो आने वाली भर्तियाँ हैं उनमें आपको पे करना होगा, ठीक है। तो थोड़ा प्रोसेस चेंज हो गया है। मेक श्योर करें आप इस प्रोसेस को पूरा एंड तक देखें, वीडियो को भी पूरा एंड तक देखें और बाकी वीडियोस को भी लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, सो that आप अग्निवीर भर्ती से रिलेटेड सभी अपडेट से जुड़े रहें। और अगर आपको अग्निवीर बनना है तो आपको पता है आपको कहाँ आना है, आपको आना है agniveeronline डॉट कॉम। यहाँ आपकी हेल्प के लिए मिलेंगे आपको e books, books, model papers जैसे कई सारे रिसोर्सेज जो कि आपको अग्निवीर बनने में हेल्प करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहली चीज़ करनी है आपको, आपको आना है join Indian army dot N I C website के अंदर। आपको यहाँ राइट में टॉप में एक ऑप्शन दिखने वाला है जो कि ये है रैली नोटिफिकेशन का, ठीक है। रैली नोटिफिकेशन में आप यहाँ पे देखोगे कि हर ए आर ओ ने अपना कोई ना कोई नोटिफिकेशन निकाला होगा। आपको कुछ नहीं करना, आपको अपना जो नियर बाय ए आर ओ है उसका नोटिफिकेशन देखना है। नोटिफिकेशन के अंदर ही रजिस्ट्रेशन का लिंक और ज्वाइनिंग में क्या-क्या, मतलब कैसे कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे कैसे अकाउंट बनाना है, वो सब चीज़ें डिटेल दी होती हैं। एक तरीका तो ये है, जो दूसरा तरीका है वो हम आपको बताते हैं। आपको दोबारा से वेबसाइट में ऊपर आना है और अग्निवीर जो टैब है उसको क्लिक करना है। सबसे पहली चीज़ जो आप देख करोगे वो करोगे अपनी एलिजिबिलिटी चेक। अब एलिजिबिलिटी चेक करना ज़रूरी इसीलिए है क्योंकि स्टार्टिंग में ही अगर आपको पता चल जाए कि आप किन किन ट्रेड्स के लिए एलिजिबल हो तो वो ज़्यादा बेटर है एज़ कंपेयर टू कि बाद में जब आप देखो तब आप थोड़ा कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है। तो इसीलिए स्टार्टिंग में ही आप अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर लो। तो जब आप इस पर क्लिक करोगे एलिजिबिलिटी पे तो वो पूछेगा आपसे, भाई आपका स्टेट क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, तहसील क्या है, आपकी हाइट, क्वालिफिकेशन, ये सब डिटेल्स वो आपसे पूछने वाले हैं। डिटेल्स जब आप भर दोगे, एंटर करोगे, तो नीचे ही इस पेज में ये डिटेल्स आ जाएंगी कि आप किस किस ट्रेड्स के लिए एलिजिबल हो, ठीक है। जैसे जो हमने डिटेल डाली उसके हिसाब से हम जीडी के लिए, टेक्निकल के लिए, क्लरिकल के लिए एलिजिबल थे, तो हम इन सब के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। तो जब हमें पता लग गया अब कि हमारी एलिजिबिलिटी किस किस ट्रेड के लिए है, तो अब हम एक्चुअल में फॉर्म भरना स्टार्ट करेंगे, रजिस्ट्रेशन करना स्टार्ट करने वाले हैं। तो इसके लिए हम दोबारा होम पेज पे आएंगे, होम पेज पे दोबारा अग्निवीर वाले टैब पे आएंगे एंड यूज़र रजिस्ट्रेशन पे जाएंगे। यहाँ से हमारा एक्चुअल रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। जब एक बार हम इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो हमारे को सबसे पहले तो इंस्ट्रक्शंस आएंगी। इंस्ट्रक्शंस बेसिकली अगर आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लें। मेजरली ये यही बताते हैं कि भाई कहाँ आपको क्या, किस सेक्शन में क्या डेटा आपको भरना है, कोई ऐसे नहीं करना वैसे नहीं करना, ज़्यादा कुछ नहीं है। जैसा हम आपको अभी वीडियो में बताएंगे आप वैसा देखते रहिए, वो आप कर लेंगे। फिर कंटिन्यू पे आप क्लिक करोगे कंटिन्यू में क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन देता है कि आपको आधार कार्ड से रजिस्ट्रेशन करना है या अपने दसवीं के सर्टिफिकेट से, ठीक है। इसमें एक और चीज़ देखोगे आप यहाँ है कि फैच विद डिजी लॉकर। अब डिजी लॉकर क्या होता है, क्यों इसकी इंपॉर्टेंस है, मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगा, ठीक है। अब रजिस्ट्रेशन में सबसे पहला सिनेरियो देखते हैं कि जो बच्चे दसवीं के सर्टिफिकेट के साथ सर्टिफ-, आ, अपना रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं उनके लिए कैसा होगा। तो आप इस पर क्लिक करोगे मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट पे एंड फैच विद डिजी लॉकर पे आप क्लिक कर दोगे। एक बार इस पर आप क्लिक कर दोगे तो एक ऐसा विंडो ओपन होकर आएगा। ऐसे इस विंडो में आपको अपना बोर्ड डालना है, ईमेल डालना है और मोबाइल नंबर डालना है और इसके बाद फाइंड पे क्लिक कर देना है, राइट। फाइंड पे आपने क्लिक करा तो एक और विंडो खुल के आएगा जिसमें कि आपसे पूछेगा आपका ये बोर्ड दोबारा से डालने को, अपना रोल नंबर क्या था आपका दसवीं में, ठीक है। यहाँ रोल नंबर है, ऊपर रोल नंबर कोड है, सॉरी कोड भी होता है रोल नंबर के आगे, वो यहाँ पे आपको डालना होगा। देन आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या था, आपका पूरा नाम, date of birth, email address and mobile number. Then आप फाइंड के ऊपर क्लिक कर दोगे। जब आप फाइंड के ऊपर क्लिक कर दोगे तो ये ऑटोमेटिक आपकी डिटेल्स को डिजी लॉकर से फैच कर लेगा, अगर आपके पास डिजी लॉकर का अकाउंट है तो। अगर नहीं है तो मैं आपको सबसे पहले रिकमेंड करूंगा आप डिजी लॉकर में अपना अकाउंट बनाएं। कैसे बनाना है अकाउंट मैं भी आगे वीडियो में आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो अब इतने आप अगर आप चाहते हो कि आप डिजी लॉकर से इतना सारा झोल करो, उससे बढ़िया आप क्या कर सकते हो, आप सिंपली आधार से अपना लॉगिन कर सकते हो। अब क्या होता है, डिजी लॉकर ज़रूरी नहीं है हर किसी के पास हो, बट आधार हर किसी के पास होता है और आधार मोबाइल नंबर से लिंक हर किसी का होता है, इसीलिए हम कहते हैं कि आधार से आप अपना रजिस्ट्रेशन करो, ठीक है। आधार पे क्लिक करोगे, फैच फ्रॉम डिजी लॉकर पे देन आप क्लिक कर दोगे। एक बार आप क्लिक कर दोगे तो ये आपसे मांगेगा आपके आधार का नंबर और यहाँ पे कैप्चा डालने का ऑप्शन, दोनों भर दोगे और नेक्स्ट कर दोगे। देन आप दोबारा एक डिजी लॉकर की स्क्रीन पे आ जाओगे। अब बात करते हैं कि डिजी लॉकर है क्या। डिजी लॉकर एक डिजिटल लॉकर है, मतलब ऑनलाइन एक ऐसी सेवा है जहाँ पे आप अपने सभी डॉक्यूमेंट्स, जितने भी गवर्नमेंट सर्टिफाइड डॉक्यूमेंट्स हैं उनको रख सकते हो, जैसे कि आपके दसवीं के सर्टिफिकेट, बारहवीं के सर्टिफिकेट, अपने graduation certificate, Aadhaar card, PAN card, passport, everything. और वो जो आपके डॉक्यूमेंट्स ऑनलाइन आप अपलोड कर दोगे वो उतने ही रियल हैं जितने कि आपके इन रियलिटी कागज़ में जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं। अगर आपने ऑनलाइन वो डॉक्यूमेंट्स दिखा दिए वो इक्वलेंट है कि कागज़ के बराबर ही है। तो मतलब आपको अपने ओरिजिनल कागज़ अगर आप कैरी नहीं भी कर रहे हो और डिजी लॉकर से दिखा दोगे तो वो भी वैलिड माने जाएंगे इंडिया में। बहुत ईजी है डिजी लॉकर, आप या तो इसका ऐप डाउनलोड कर सकते हो या इसकी साइट पर जा सकते हो डिजी लॉकर डॉट कॉम। वहाँ पे आप अपना क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करोगे तो आपको अपना नाम डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ, अपना sex, mobile number, six digit security pin, जिस पिन से आप अपने डिजी लॉकर को खोलोगे तो वो आपको अपने आप सेट करना है, एक तरीके से पासवर्ड है ये, email address and Aadhaar card. Then आप कर दोगे सबमिट तो आपका बन जाएगा डिजी लॉकर अकाउंट। और वहाँ पे एक बार आप लॉग अकाउंट बना लोगे तो उसके अंदर सिंपल ऑप्शंस होते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के एज अ पीडीएफ।
एक बार आपने सारे डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए तो उसके बाद फैच करना हो जाता है बहुत ईजी थर्ड पार्टी ऐप्स के लिए, जैसे कि हम third party apps and third party websites, जैसे कि join Indian army, navy, air force की है, ठीक। अब एक बार आपने डिजी लॉकर्स में अपना अकाउंट बना लिया, डिजी लॉकर में जाने के बाद क्या होगा, अभी हम बात कर रहे हैं आधार कार्ड से रजिस्ट्रेशन की, ठीक है। आधार में आपने अपना आधार नंबर डाला, कैप्चा डाला, उसके बाद क्या होगा, जो आपका नंबर लिंक्ड है ना आधार कार्ड से, ये देखो मोबाइल नंबर, उसके ऊपर आएगा एक ओ टी पी। लेट से आपने ओ टी पी आया, आपने ओ टी पी यहाँ पे डाल दिया और कंटिन्यू क्लिक कर दिया। कंटिन्यू क्लिक करा तो उसके बाद आपसे परमिशन मांगेगा कि भाई डिजी लॉकर से हम आपके डॉक्यूमेंट्स ले रहे हैं, आप हमें अलाउ करो, परमिशन दो। अलाउ के ऊपर आपने क्लिक कर देना, अलाउ एक बार आपने करा, अब आप आ जाओगे अपने एक्चुअल रजिस्ट्रेशन विंडो के अंदर। रजिस्ट्रेशन में भी आपसे कुछ डिटेल्स मांगे जाएंगे, वो है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन की डिटेल्स में आपसे मांगेगा आपका डोमिसाइल किस स्टेट का है, आपका आधार कार्ड कहाँ का, आधार कार्ड का नंबर क्या है, आपका नाम, फिर ये और भी कुछ डिटेल्स पूछेगा जैसे कि आपका आधार कार्ड में नंबर, नाम सेम है या नहीं है। अब मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा, जो बच्चे जिनका दसवीं और बारहवीं में अलग अलग नाम है या नाम में कुछ दिक्कत है, मैं उनको रिकमेंड करूँगा पहले आप अपना ये चीज़ ठीक कराओ, क्योंकि अगर आपका नाम ठीक नहीं होगा ना तो आप फॉर्म भर ही नहीं पाओगे। तो ये चीज़ को आप पहले क्लियर करवाओ और उसके बाद ही अपना फॉर्म भरो, ठीक है। ये सारी डिटेल्स आपके father, care of, father's name, everything, ठीक है, ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर, ये सब जब आप भर दोगे देन आपको लास्ट में करना है सबमिट पे क्लिक। सबमिट पे एक बार आप क्लिक करोगे तो जो आपने इसी फॉर्म में अपना ईमेल आईडी डाला था उसी पे आपका ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी आपको एक बार ईमेल आईडी पे रिसीव हो जाएगा तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पे डालना है विद कैप्चा। अगर बाई चांस नहीं आता ओटीपी तो यहाँ पे एक और ऑप्शन है अगेन जनरेट ओटीपी, इस पर क्लिक करना। तो अगर आपके पास फर्स्ट टाइम पे नहीं आया तो वो सेकंड टाइम पे ज़रूर आ जाएगा, ठीक। ओटीपी आप डालोगे, देन आप एंटर हो जाओगे अपने पर्सनल डिटेल्स। रजिस्ट्रेशन के लिए अभी यहाँ पे हम रजिस्ट्रेशन की बात कर रहे हैं, अभी आपने फॉर्म भरना स्टार्ट नहीं करा है, खाली रजिस्ट्रेशन के लिए, ठीक है। रजिस्ट्रेशन में आपका ये नाम, आपका केयर ऑफ, ये सब चीज़ें ऑटोमेटिक फैच कर लेगा। यहाँ पे बस आपको जो डिटेल डालनी है वो है आपके जेंडर, मैरिटल स्टेटस, हाइट, ठीक, यहाँ पे अपना स्टेट, डिस्ट्रिक्ट एंड तहसील, आपको ये सब चीज़ें यहाँ पे डालनी होंगी। अब इसके बाद आपको डालना होगा अपना एजुकेशन डिटेल्स, जिसमें कि क्वालिफिकेशन कोर्स, मतलब आपने दसवीं करी है, बारहवीं करी है, आठवीं करी है, उसमें आपसे पूछेगा कि अपीयरिंग हो या पास्ड हो, पास हो तो पास डालो, अपीयरिंग हो तो अपीयरिंग डालो। देन ये पूछने वाला है टेंथ का आपका कि टेंथ आपने कहाँ से करा है। अब उसमें पूछेगा कि आपका रोल नंबर क्या है टेंथ का, फिर ये पूछेगा कि आपने पास कर लिया है कि अभी अपीयरिंग हो, वो सब चीज़ें आपसे पूछेगा, ठीक है। इसके बाद ये बोलेगा कि भैया एक पासवर्ड बनाओ अपना, जिस पासवर्ड से आप लॉगिन करोगे अपने प्रोफाइल के अंदर ज्वाइन इंडियन आर्मी में। पासवर्ड बनाओ और पासवर्ड को दोबारा कंफर्म करो, यहाँ पे कैप्चा डालो और सेव कर दो। जब आप यहाँ से सेव कर दोगे तो आपके पास आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और रजिस और आपका पासवर्ड जनरेट हो जाएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप रजिस्टर हो जाओगे, ठीक। यहाँ तक तो था आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। रजिस्टर हो आप एक बार हो जाओगे तो उसके बाद आप अपनी प्रोफाइल को खोल सकते हो। प्रोफाइल कैसे खोलना है, दोबारा ज्वाइन इंडियन आर्मी की साइट पे जाओ, वहाँ पे आपको यूज़र नेम और अपना पासवर्ड डालना होता है, ठीक है। वहाँ पे आप वो दोनों चीज़ें डालोगे, देन आप इस स्क्रीन पे आ जाओगे जो अभी हमारे मुंह के सामने है। इस स्क्रीन में एक बार अगर आप आ गए, यहाँ पे आप जाने के बाद एक बार अपनी डिटेल्स चेक करोगे। रजिस्ट्रेशन जो डिटेल्स हैं स्क्रीन पे पड़े हुए हैं, आप देख लो कि सब सही है या नहीं है, ठीक है। आपने चेक कर लिया कि डिटेल्स सही है, उसके बाद आप यहाँ पे क्लिक करोगे अप्लाई ऑनलाइन पे, ठीक। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद आप नीचे एक ऑप्शन आएगा आपके पास इसी पेज में। अगर आप अप्लाई ऑनलाइन नहीं कर रहे हो तो आप नीचे आओगे, नीचे आने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आप किस किस एंट्री के लिए एलिजिबल हो, वो यहाँ नीचे शो हो जाएंगी। जीडी के लिए आप एलिजिबल हो, टेक्निकल के लिए एलिजिबल हो, क्लर्क के लिए एलिजिबल हो। तो लेट से हम जीडी के लिए फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है, तो हम क्लिक करेंगे अप्लाई के ऊपर। यही स्टेप हमने एलिजिबिलिटी के टाइम पे भी चेक करा था, राइट। तो अब हमारे को एक बार जब हम रजिस्टर हो जाते हैं तो ये ऑप्शन यहाँ पे नीचे फैच होके आ जाता है कि हम किस किस ट्रेड के लिए एलिजिबल है। तो लेट से हम जीडी के लिए एलिजिबल है तो हमने जीडी वाले ऑप्शन पे अप्लाई क्लिक कर दिया। अप्लाई कर, क्लिक करने के बाद दोबारा से हमारे पास इंस्ट्रक्शंस आएंगी कि भाई फॉर्म कैसा कैसा होगा, इसमें क्या क्या डिटेल्स डालनी होंगी, वो सब चीज़ें आप पढ़ सकते हो। पढ़ने के बाद आप क्लिक करोगे कंटिन्यू पे। कंटिन्यू पे एक बार आपने क्लिक कर दिया, इसके बाद आपको भरने होंगे अपने ये सब डिटेल्स। देखो सबसे पहला इंस्ट्रक्शंस आया था वो हमने देख लिया। पर्सनल डिटेल के बाद कम्युनिकेशन डिटेल्स होते हैं, फिर misc detail, education detail, exam centre, then last में जाके पेमेंट होता है, ठीक है। तो एक के बाद एक हमारे को ये सब चीज़ें भरनी होंगी। तो फिलहाल हम यहाँ पे अपने पर्सनल इन्फॉर्मेशन में, पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपका नाम, फादर्स नेम, मदर्स नेम और डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिकली होंगे फैच्ड, क्योंकि आपने रजिस्ट्रेशन में भी डाले थे। यहाँ आपको डालना है रिलीजन, क्लास, अपना जेंडर, एक फोटोग्राफ और सिग्नेचर का फोटो, जो कि दोनों का साइज़ पाँच के बी से बीस के बी के बीच में ही होना चाहिए, ठीक है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपने डाल दी, सेव कर दी। उसके बाद आएगा आपका कम्युनिकेशन डिटेल। कम्युनिकेशन डिटेल में house number, address, village, city और आपका अगर कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस है उस पर भी आप सेम, अगर सेम है तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, नहीं तो अलग है तो यहाँ पे डिटेल्स भर के सेव एंड कंटिन्यू आप कर दोगे, ठीक। सिंपल सिंपल स्टेप्स हैं, जैसे यहाँ पे देखो डिस्ट्रिक्ट, तहसील, ब्लॉक, पिन करके आपने सेव एंड कंटिन्यू करा तो आपका कम्युनिकेशन डिटेल्स हो गए पूरे। अब आएगा मिस्क डिटेल। मिस्क डिटेल्स में आपको डालना है कि भैया आप जनरल रहने के लिए दौड़ रहे हो, ठीक है, स्पोर्ट्स हो, एनसीसी खेली या नहीं खेली है, एनसीसी में थे या नहीं थे, ठीक है, बाकी सब कैटेगरीज वैटेगरीज के बारे में लोग पूछते हैं, तो एक एक करके आप डिटेल्स अपना डाल दें। उसके बाद आएगा आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आप चूज़ करोगे क्वालिफाइंग कोर्स, आपने क्या क्या दसवीं करी है, बारहवीं करी है, आठवीं करी है, बोर्ड पूछेगा आपसे, पासिंग ईयर आपसे पूछेगा, रोल नंबर आपसे पूछेगा, एंड देन आपको ऐड पे क्लिक करना है।
एक बार जब आप ऐड पे क्लिक कर दोगे तो नीचे आपके पास एक ऐसा कॉलम बन के आएगा इसी पेज में। उस कॉलम में आपका क्लास आ जाएगी। टेंथ क्लास में आपने करी है स्टेट बोर्ड से, ईयर था पासिंग आपका 2018, ये था आपका रोल नंबर, सर्टिफिकेट नंबर ये है। अब आपको नीचे सब्जेक्ट वाइज मार्क्स भरने होंगे सबके दसवीं में, ठीक है। यहाँ पे आप करना है एक इस ड्रॉप डाउन में आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ड्रॉप डाउन में जब आप क्लिक करोगे एक एक करके सारे मार्क्स डाल दोगे तो कुछ ऐसा दिखेगा ये, ठीक है। मेक श्योर करें आप अपने सभी सब्जेक्ट से नंबर डालें, राइट। दसवीं में जैसे आपके लेट से छः सब्जेक्ट्स थे, Hindi, Sanskrit, math, science, social science and English, आपने सभी डाल दिए। मार्क्स जितने आपने ऑब्टेन करे वो आपने यहाँ डाल दिए, कितने में से ऑब्टेन करे सौ में से वो यहाँ आपने डाल दिए, और एग्रीगेट कितना बनेगा वो अपने आप सिस्टम फैच कर लेता है। जब लास्ट में आपने सभी नंबर डाल दिए तो नीचे सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, उस पर आप क्लिक कर दें तो आपके मार्क्स सेव हो जाएंगे, ठीक है। अब आप पूछेगा आपसे ये एग्जाम सेंटर कि आप एग्जाम सेंटर कौन सा चाहते हो। सबसे पहले तो आप डालोगे कि आपका होम स्टेट कौन सा है जहाँ पे आप अभी हो, होम सिटी कौन सी है वो यहाँ पे डालेगा। आप उसके हिसाब से ये first, second, third, fourth, fifth में सबसे नियर बाय जो लोकेशंस हैं आपके होम स्टेट से वो यहाँ पे दे देगा। तो मेक श्योर करें कि जो सबसे नज़दीक की जगहें हैं आपके घर से उन्हीं को आप यहाँ पे चूज़ करें अपनी as a first, second, third, fourth and fifth priority. Then save and continue आप कर दोगे। अब इसके बाद क्या होगा, एप्लीकेशन डिटेल आ जाएगा आपका, जो आपने डिटेल्स पहले भरी हैं उन सबका एक डिटेल्ड समरी आ जाएगा। तो मेक श्योर करें कि आप सभी डिटेल्स को यहाँ नीचे चेक कर ले स्क्रीन पे कि कहीं पे कुछ गलत तो नहीं फिल कर दिया मैंने। अगर गलत फिल कर दिया तो यहाँ पे एडिट का ऑप्शन है, आप इसको एडिट कर सकते हो जाके पूरे में कहीं भी आप अपना कम्युनिकेशन डिटेल, अपना मिस्क डिटेल, अपना जो भी डिटेल्स है पीछे के, अपने पर्सनल डिटेल्स कुछ भी आप एडिट कर सकते हो, ठीक है। एक बार जब आपने देख लिया कि ठीक है आप सब सही है तो then आप क्लिक करोगे पे बटन पे, ठीक है। पे बटन पे क्लिक करने के बाद ये एक बार बोलेगा आपको, पॉपअप आएगा कि भाई ये जो आप पे करोगे नॉन रिफंडेबल, अगर गलती से आपने आपका सर्वर हैक हो गया, हैक हो गया मतलब अगर आपका सर्वर लटक गया, बीच में अटक गया, ठीक है, या फिर आपने बैक बटन दबा दिया, आपका फ़ोन बंद हो गया, तो इसमें पेमेंट आपको वापस नहीं मिलेगी, ठीक है। तो मेक श्योर करें कि आप फ़ोन आपका चार्ज हो और आप नेटवर्क वाले एरिया में, ताकि आपकी पेमेंट रुके ना। ओके पे आप क्लिक कर देंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद एक पेमेंट विंडो ऐसा आएगा, इसमें आप debit card, credit card, net banking और यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हो। कोई भी अपना ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हो और अमाउंट मिलेगा आपको ढाई सौ रुपये तक का, ठीक है। दो सौ से ढाई सौ डिपेंडिंग ऑन आप किस मेथड को चूज़ कर रहे हो वो मिलेगा आपको यहाँ पे। पेमेंट आप अपना कर दो, पे नाउ का यहाँ पे आपको बटन दिख रहा है, पे नाउ एक बार आप कर दोगे तो एक ऐसा आएगा बिल्कुल आपके सामने, your payment successful, application is submitted for transaction ID. इसका मतलब है कि आपका पेमेंट हो गया है और आपका एप्लीकेशन सबमिट हो गया है, ठीक। अब आप क्लिक करोगे यहाँ पे एप्लीकेशन हिस्ट्री में कि भाई मेरी एप्लीकेशन कहाँ पहुँची है अभी।
उसके लिए आप दोबारा आप अपने प्रोफाइल के अंदर आओगे, ये आपका प्रोफाइल है, ठीक है। इस प्रोफाइल में अगर आप बाई चांस लॉग आउट हो भी जाते हो तो कुछ नहीं, आपको प्रोफाइल के अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है और कैप्चा डालना है। देन आप दोबारा स्क्रीन पे आ जाओगे। यहाँ पे ऑप्शन है हिस्ट्री ऑफ एप्लीकेशन करके, ठीक है, इसको आपको खोलना है। हिस्ट्री ऑफ एप्लीकेशन आप खोलोगे तो ये देखो यहाँ पे ऐसा खुल जाएगा। अब हिस्ट्री ऑफ एप्लीकेशन में दो चीज़ें हैं। एक तो सबसे पहले आप यहाँ देखोगे कि सबमिटेड आ गया है। सबमिटेड आ गया का मतलब कि आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो गई है, ठीक है। एक यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे download admit card C E C E का ऑप्शन है, ठीक है। ये अभी ऑप्शन यहाँ पे नहीं आएगा क्योंकि अभी तक एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं आया होगा, क्योंकि तुरंत पेमेंट के बाद नहीं आता है, वो जनरली एक से डेढ़ महीने बाद आता है। जब एक से डेढ़ महीने बाद आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा कि एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हो, तो इसी जगह से आपको डाउनलोड करना है अपना एडमिट कार्ड, ठीक है। हिस्ट्री ऑफ एप्लीकेशन में आपको आना है एंड इसी जगह से आपको डाउनलोड करना है अपना एडमिट कार्ड। तो आज का वीडियो यहीं तक, वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, बट आई होप मैंने आपको जितना डिटेल देना था दे दिया और आप सब समझ गए होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल Facebook और Instagram पे फॉलो कर सकते हो। यहाँ भी हम आपको सेम नाम Agniveer Online से मिलेंगे, तो आई होप वहाँ भी आप हमें ऐसा ही प्यार देते रहेंगे। JAI HIND.